हेलो फ्रेंड्स, SONI BOUTIQUE में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम princess cut blouse की कटिंग देखेंगे जो बिना बाजू के तैयार होगी, यानी ऑफ शोल्डर ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे। फ्रेंड, princess cut blouse की जब कटिंग कपड़े पे होती है तो किस तरीके से हमें कटिंग करना चाहिए जिससे हमारे आर्म होल पे फुलान ना आए, चेस्ट की फिटिंग भी परफेक्ट आए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, जो हमने अस्तर लिया है, अस्तर हमारा काफ़ी तिरछा है और अस्तर छोटा है, इसकी वजह से हमने अस्तर को यहाँ पे चौड़ाई की साइड से डबल फोल्ड किया है। आप लंबाई की साइड से अस्तर को डबल फोल्ड में सेट कर लीजिएगा। जो किनारी होती है वो हमारी लंबाई वाली साइड होती है, तो इसको हमने चौड़ाई की साइड से इसे डबल फोल्ड किया है। इसका आप ध्यान रखिएगा, आप चौड़ाई की साइड से डबल फोल्ड मत करिएगा। अब यहाँ से देखिए, चेस्ट का चौथा भाग लेना है। चेस्ट हमारा चौंतीस इंच है, चौंतीस का चौथा भाग लेंगे साढ़े आठ इंच। यहाँ से हमें साढ़े आठ इंच लेना है और दो इंच सिलाई मार्जिन। इस तरीके से कपड़े को सेट कर लेना है। फ्रेंड, अस्तर जो होता है वो हमारे कस्टमर जिस हिसाब से देते हैं हम उसी तरीके से सेट करके इसकी कटिंग करते हैं। तो यहाँ पे हम नीचे की साइड से एक सीधा निशान लेके जो किनारी है उसको अलग कर लेंगे। अब यहाँ से हम लंबाई लेंगे। तो लंबाई यहाँ पे देखिए चौदह इंच तैयार रखना है, तो पंद्रह इंच पे निशान लगाएंगे। एक इंच बढ़ा के लेंगे जो हमारा सिलाई मार्जिन होगा। आगे की साइड भी यहाँ पे पंद्रह इंच पे निशान लगा लेंगे। इन दोनों निशानों को मिलाते हुए हमें सीधा ले लेना है। अब यहाँ पे लेंगे शोल्डर। शोल्डर चौदह इंच है, चौदह का हाफ होगा सात इंच, तो यहाँ पे हम आधा इंच कम कर लेंगे। यहाँ पे साढ़े छः इंच पे निशान लगाएंगे। सेम निशान नीचे की साइड भी साढ़े छः इंच पे लगाएंगे। अब जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हम अपना आर्म होल भी रखेंगे। तो यहाँ से हम साढ़े छः इंच पे आर्म होल भी ले लेंगे। अब इन दोनों निशानों को मिलाते हुए सीधा कर लेना है और इस निशान को आगे की साइड बढ़ा देना है। अब हम लेंगे आर्म होल की गुलाई। आर्म होल की गुलाई हम एक इंच की दूरी से देंगे और इसको ऊपर की साइड से गोल शेप में लेते हुए अच्छे से यहाँ पे गुलाई दे देंगे। ये हमारा निशान लग गया है। चेस्ट का चौथा भाग लेंगे साढ़े आठ इंच और दो इंच सिलाई मार्जिन। अब यहाँ पे हमें कमर का नाप लेना है। कमर अट्ठाईस इंच है, अट्ठाईस का चौथा भाग होगा सात इंच, तो यहाँ पे हम आधा इंच बढ़ा के लेंगे, साढ़े सात इंच लेंगे। एक इंच रखेंगे डॉट के लिए और दो इंच सिलाई मार्जिन। आप कमर का सात इंच लीजिएगा, एक इंच डॉट का और दो इंच सिलाई मार्जिन। फ्रेंड, आधा इंच हम कमर पे लूजिंग दे रहे हैं क्योंकि ये जो ब्लाउज़ हम तैयार कर रहे हैं वो प्रेग्नेंट महिला के लिए है, तो उनके लिए उन्होंने आधा इंच कमर पे लूजिंग बोला है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम अपने शोल्डर की चौड़ाई लेंगे। शोल्डर की चौड़ाई अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकती हैं। यहाँ पे साढ़े तीन इंच का हम शोल्डर चौड़ा रखेंगे और तीन इंच गले में कट करेंगे। पीछे का गला हमारा यहाँ पे दस इंच ओपन होगा तो साढ़े दस इंच लेंगे।
और ऊपर जितना हमारा फैलाव है, सेम उतना ही हमें नीचे की साइड भी फैलाव दे देना है। तो तीन इंच का हम फैलाव देंगे। फ्रेंड, अगर आप पैड अटैच कर रही हैं तो आप गले का फैलाव अपने हिसाब से ले सकती हैं, कम या ज़्यादा कर सकती हैं। अब यहाँ से इस निशान को सीधा कर लेंगे। यहाँ पे हमें चौकोल गला ही तैयार करना है तो हम इसी तरीके का शेप लेंगे। अगर आप गोल गला बनाना चाहती हैं तो इसमें आप गुलाई भी ले सकती हैं या कोई और डिज़ाइन भी कर सकती हैं। अब यहाँ से अपना डॉट पॉइंट लगाएंगे। तो यहाँ पे हम अपना डॉट पॉइंट लेंगे नौ इंच पे और आगे से जो दूरी रखेंगे वो रखेंगे साढ़े चार इंच पे। गले के हिसाब से आप इस दूरी को आगे पीछे कर सकती हैं। इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे जो हमने एक इंच बढ़ा के लिया है वो हम यहाँ पे आधा आधा इंच का डॉट ले लेंगे। तो ये हमारा निशान लग चुका है। अब हम अपने शोल्डर को पौना इंच के बराबर डाउन कर लेंगे। आर्म होल की साइड हम हल्का सा इसको डाउन करेंगे, ज़्यादा डाउन नहीं करना है, पौना इंच के बराबर हमें डाउन कर देना है। अब यहाँ से अपना आर्म होल का नाप लेंगे तो सिलाई मार्जिन छोड़ना है और यहाँ से आर्म होल का नाप ले लेना है। आर्म होल हमें तैयार करना है पंद्रह इंच, तो हम कटिंग करेंगे चौदह इंच पे, यानी हाफ करेंगे सात इंच पे। जब ये तैयार होगा तो साढ़े सात इंच पे आएगा, आधा इंच हमारा सिलाई में दबेगा। तो ये हमारा बैक पार्ट का निशान लग चुका है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। फ्रेंड, जब भी हम princess cut blouse की कटिंग करते हैं तो जो डॉट का निशान लगता है वो सही तरीके से जब आप लगा के कटिंग करेंगी, आपका आर्म होल कभी भी उठा उठा सा नहीं आएगा, आर्म होल पे फुलान नहीं आएगा, चेस्ट पे जो है वो खिंचाव सा चपटापन नहीं आएगा। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। इस तरीके से जब भी आप प्रिंसेस कट बनाएंगी आपके ब्लाउज़ की फिटिंग परफेक्ट आएगी। तो इस तरीके से सभी निशान पे हमने कट लगा लिया है। तो ये हमारा बैक पार्ट तैयार हो गया है। पीछे का भी हम डॉट यहाँ पे भी, दूसरी साइड का भी यहाँ पे निशान लगा देंगे। अब हम अपना फ्रंट पार्ट कट करेंगे। तो फ्रंट पार्ट की कटिंग के लिए देखिए कपड़े को हमें डबल फोल्ड करना है। तो डबल फोल्ड करने के लिए क्या करना है, यहाँ पे देखिए कपड़े को पहले हमने सीधा कर लिया है। अब जो भी हमने फोल्ड किया है उससे हमें डेढ़ इंच आगे की साइड बढ़ा के इसे फ्रंट पार्ट को फोल्ड करना है। यहाँ से हमने डेढ़ इंच इसको एक्स्ट्रा लिया है और इस तरीके से हमें फोल्ड करना है। अब यहाँ से हम अपना शोल्डर का नाप लेंगे। शोल्डर रखा है साढ़े छः इंच, तो साढ़े छः इंच रखेंगे। जितना हमने बैक पार्ट में लिया है सेम उतना ही हमें फ्रंट में भी लेना है। फ्रेंड, आप चाहें तो बैक पार्ट को रख के भी इस इन आर्म होल का और शोल्डर का निशान लगा सकती हैं।
इस तरीके से ये हमारा निशान लग गया है। अब हम यहाँ पे शोल्डर को डाउन करेंगे, अंदर की साइड एक इंच अंदर लेंगे। एक इंच अंदर की साइड लेना है। अगर आपको आर्म होल ज़्यादा गहरा लग रहा है, लगेगा तो आप आधा इंच भी ले सकती हैं। वैसे एक इंच पे इसकी फिटिंग परफेक्ट आएगी। तो एक इंच अंदर की साइड हम लेके इस तरीके से निशान लगा देंगे। अब यहाँ से एक इंच की दूरी से गुलाई देंगे। पीछे वाली लाइन से हमें एक इंच लेना है और इस तरीके से पास से इसकी गुलाई दे देनी है। तो ये हमारा निशान लग गया है। अब हम अपना शोल्डर की चौड़ाई लेंगे। तो यहाँ से हम शोल्डर की चौड़ाई रखेंगे साढ़े तीन इंच, जितना हमने बैक पार्ट में लिया है। और आगे का गला हमारा छः इंच ओपन होगा तो साढ़े छः इंच लेंगे और तीन इंच का फैलाव दे देंगे। यहाँ पे भी बॉक्स बना के अपने गले का शेप ले लेंगे। फ्रेंड, बनने के बाद ये बहुत ही परफेक्ट फिटिंग के साथ आएगा, तो आप पूरे विश्वास के साथ आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से हम लेंगे लंबाई। तो बैक पार्ट में हमने लंबाई लिया है पंद्रह इंच, तो फ्रंट में आधा इंच बढ़ा के लेंगे, यानी नीचे की साइड से आधा इंच बढ़ा लेंगे। साढ़े पंद्रह इंच पे निशान लगाएंगे। आगे की साइड भी साढ़े पंद्रह इंच पे निशान लगा देंगे। अब इन दोनों निशानों को मिलाते हुए सीधा कर लेंगे। अब हमें अपने हुकाई के लिए मार्जिन छोड़ना है आगे की साइड, आधा इंच का यहाँ पे हुकाई का मार्जिन ले लेंगे। अब यहाँ से देखिए चेस्ट का चौथा भाग लगाएंगे। चेस्ट चौंतीस इंच है तो चौंतीस का चौथा भाग साढ़े आठ इंच, तो यहाँ से हम साढ़े आठ इंच लेंगे। एक इंच और बढ़ाएंगे इसको, जो हम डॉट लगाएंगे उसके लिए एक इंच बढ़ा के लेना है और अपना दो इंच सिलाई मार्जिन। अब सेम निशान नीचे की साइड भी लगाना है, तो यहाँ पे देखिए साढ़े आठ इंच, एक इंच रखेंगे डॉट के लिए और दो इंच सिलाई मार्जिन। अब इन दोनों निशानों को मिलाते हुए सीधा करना है। इस वाले निशान को हम सीधा करेंगे, इस वाले निशान को भी सीधा कर लेंगे। अब यहाँ से अपना डॉट पॉइंट लगाएंगे, तो जो हमारा डॉट पॉइंट आएगा वो आएगा ग्यारह इंच पे रखेंगे। यहाँ पे हमें पैड अटैच नहीं करना है तो ग्यारह इंच लेंगे और एक लोअर चेस्ट का नाप लेंगे साढ़े तेरह इंच पे। इस तरीके से हमें दो निशान लगाने हैं। साढ़े तेरह इंच पे हमारा लोअर चेस्ट आएगा और ग्यारह इंच पे हमारा डॉट पॉइंट आएगा। इस निशान को हम यहाँ पे सीधा कर लेंगे, थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। अब आगे से जो दूरी रखेंगे वो रखेंगे हम यहाँ से साढ़े तीन इंच। साढ़े तीन इंच की दूरी लेंगे और इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए, अब आर्म होल के पास से हमें इसकी आर्म Princess Cut की गुलाई देनी है, तो बीच सेंटर से यहाँ से गुलाई देंगे। बीच सेंटर से इस वाले पॉइंट को गोल शेप में मिलाएंगे।
इस तरीके से शेप लेना है। अब यहाँ पे अपने कमर का चौथा भाग लेना है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी हम आधा इंच बढ़ा के लेंगे तो साढ़े सात इंच ले रहे हैं। जो भी एक्स्ट्रा आएगा उसका हम यहाँ पे डॉट लगाएंगे। तो यहाँ पे दो इंच एक्स्ट्रा है तो दो इंच लगाएंगे। आपका यहाँ पे ढाई इंच एक्स्ट्रा आएगा तो आप ढाई इंच लगाइएगा। और इस तरीके से यहाँ पे सीधा लेके आना है इस वाले पॉइंट तक। यहाँ से इस तरीके से मिला देना है और ऊपर से इसको यहाँ से अब तिरछा लेना है। इससे जो हमारा नीचे की साइड ब्लाउज़ जो फुला फुला सा आता है, इससे काफ़ी चिपक के आएगा। अब यहाँ से हमें पौने तीन इंच ऊपर लेना है, यानी two point seven five inch हमें ऊपर की साइड यहाँ पे एक निशान लगाना है। और यहाँ पे जो हमने एक इंच बढ़ाया है वो यहाँ पे आधा आधा इंच का दोनों साइड से डॉट देंगे। अब इस निशान को यहाँ से मिलाएंगे और इस निशान को यहाँ से मिलाएंगे। इस तरीके से हम यहाँ पे डॉट लगा देंगे। इससे जो हमारे आर्म होल पे फुलान आता है, चपटापन आता है, वो समस्या ख़त्म हो जाएगी। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने जो एक इंच बढ़ा के लिया है तो चेस्ट का चौथा भाग होगा और जो आधा इंच हमारा एक्स्ट्रा आ रहा है वो हम यहाँ पे सिलाई मार्जिन में जाएगा। जब ये दोनों पॉइंटों को हम पकड़ के सिलाई लगाएंगे तो यहाँ पे हमारा दोनों साइड से सिलाई मार्जिन जाएगा। तो इससे हमारा जो पफ है वो चपटा नहीं तैयार होगा और फिटिंग आपकी परफेक्ट आएगी। यहाँ पे जब हम एक इंच का डॉट लगा देंगे तो अपर चेस्ट जो हमारा चौंतीस इंच साइज़ है वो आ जाएगा। इस तरीके से जब आप निशान लगाएंगी तो आपकी ब्लाउज़ की फिटिंग बहुत ही परफेक्ट आएगी। अब इसको हल्का सा हम गोल शेप में कट करेंगे। यहाँ से भी हम इसको हल्का सा गोल शेप में ले लेंगे। इस तरीके से हमें निशान लगाना है। ये हमारा निशान लग चुका है। अब यहाँ पे देखिए, लंबाई में हमने आधा इंच बढ़ा के लिया है तो यहाँ से हम लंबाई में आधा इंच कम करेंगे, यानी हमने साढ़े पंद्रह इंच लिया है और बैक पार्ट की कटिंग हमने पंद्रह इंच पे किया है। तो यहाँ से आधा इंच ऊपर की साइड हम इसको कम कर लेंगे और डॉट वाले निशान से इसको तिरछा इस तरीके से मिला देंगे। इस पे हमारी कटिंग होगी। आगे से भी हम आधा इंच कम कर लेंगे और डॉट वाले निशान से इसको तिरछा मिला देंगे। इस तरीके से हमें निशान लगाना है। तो ये हमारा निशान लग चुका है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। फ्रेंड, बनने के बाद ये बहुत ही परफेक्ट फिटिंग के साथ आने वाला है, तो आप इसे पूरे विश्वास के साथ आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। फिटिंग आपको परफेक्ट आएगी। आप चाहें तो इसमें पफ भी अटैच कर सकती हैं या फिर आप इसे बिना पफ के भी बना सकती हैं। यहाँ पे हम पफ अटैच नहीं करेंगे।
फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आई हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। फ्रेंड, आपके प्यार और सपोर्ट की काफ़ी ज़रूरत है। फ्रेंड, आप लोग अपना प्यार दीजिए, अपना सपोर्ट दीजिए ताकि मैं आपके लिए हमेशा इसी तरीके से वीडियो लेके आती रहूँ। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इसकी कटिंग किस तरीके से होगी, तो अंदर की साइड से हमें यहाँ पे पौना पौना इंच के बराबर मार्जिन रखना है। इसको डायरेक्ट कटिंग नहीं करना है, यहाँ पे हमें मार्जिन लेते हुए इस तरीके से कटिंग करना है। और निशान वाले जो हमने निशान लगाया है उस पर हमारी सिलाई आएगी। दोनों साइड से हमें इसी तरीके से कट करना है। इसको हल्का सा छांट देंगे। ये हमारी कटिंग हो गई है, आप यहाँ पे देख सकती हैं। फ्रेंड, इस तरीके से जब आप ब्लाउज़ की princess cut blouse की कटिंग करेंगी तो आपके जो पफ पे खिंचाव आता है, पफ चपटा चपटा सा तैयार होता है, आर्म होल पे फुला फुला सा आता है। यानी इस तरीके से जब आप कटिंग करेंगी आपके ब्लाउज़ की फिटिंग बहुत ही परफेक्ट आएगी। आगे से ये ओपन है तो आगे से इसको हम यहाँ पे कट कर लेंगे। तो ये हमारी कटिंग princess Cut की कटिंग हो चुकी है। अब हम अपनी पटिया कट कर लेंगे और अपना मेन फैब्रिक कट करेंगे। तो यहाँ से हम अपने कच के लिए जो हमारा हुक अटैच होगा उसके लिए हम यहाँ पे पट्टी कट कर लेंगे। तो आपको इस तरीके से डबल फोल्ड में लेते हुए तीन इंच चौड़ा आपको पट्टी कट कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए ये पीछे की साइड इस तरीके का डिज़ाइन है, तो डिज़ाइन को हम बी सेंटर से अच्छे से सेट कर लेंगे और यहाँ से नीचे की साइड से एक सीधा निशान ले लेंगे। जितना हमें डिज़ाइन के बराबर से लेना है उतना हम यहाँ पे एक निशान लगा लेंगे और इसी निशान से हम अपने अस्तर को सेट करेंगे। थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक लेते हुए हम इसकी कटिंग कर लेंगे। जब हम सिलाई लगाएंगे इसकी फाइनली कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से हमें सभी पार्ट को कट कर लेना है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ भी शेयर करिएगा। फ्रेंड, आपके प्यार और सपोर्ट की काफ़ी ज़रूरत है तो प्लीज़ हमें सपोर्ट करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में फिर किसी नए कटिंग और स्टिचिंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।